आज मैं फिर आपके लिए लेकर आई हूँ चावल के आटे के बहुत ही टेस्टी चटपटी एकदम यूनिक से रेसिपी जिसे हम एकदम कम उयल में बनाके तैयार करेंगे और खाने में भी ए नास्ता उतना ही टेस्टी है साथी साथ हेल्दी भी है क्योंकि आज हम इस नास्त भी किराने वाले के शौप पे इजीली मिल जाएगा यह फिर आप चावल काटा घर पर भी तैयार कर सकते हैं आदा कप इसमें में फ्रेश दही एड़ कर रही हूँ अगर आपको दही ज्यादा खटा है तो आप इसमें एक जोधाई कप दही कही यूज करें टेस्ट के कोड पानी डालते जाना है और इसका लंब स्प्री बेटर त्यार करना है यह नाश्ता बनाने के लिए बेटर आपका बहुत ज्यादा गाड़ा नहीं होना चाहिए और नहीं बहुत ज्यादा पतला अभी मैं आपको चेक करवाऊंगी कि किस तरीके की कंसुटेंसी होनी चाहिए आपके बेटर के बेटर हमारा एकदम तैयार है और इदेखे इस तरीके कंसुटेंसी होनी चाहिए आपके बेटर की इस पूरे बेटर को तयार करने में में आधे कब से थोड़े ज्यादा पानी का यूस किया है वेटर कॉं 15 मिनिट के लिए कवर करके रैस पर रखेंगे ज अब एक मैंने गाजर ले थी गाजर को ग्रेट करके लिया है आप चाहें तो बारीक बारीक कट करके भी ले सकते हैं एक चिली फ्लेक्स लिया है आप इसकी जगा पर हरी मिर्च को बारीक कट करके डाल सकते हैं यह फिर लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं थोड़ा सा बार चीजों को बैटर के साथ में आज इस नास्ते को हमने सिर्फ तीन चीजों से बना के तयार किया है चावल का आटा दही और गजर और बांके हमने इसमें सिर्फ बेसिक मसालों का ही यूज किया है बहुत ही कम समान से बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनके तयार हो जाता है एक बा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी और अगर आप मेरे चैनल में नहीं है तो चैनल को सब्क्राइब करें साथी ओल बैल आइकन को प्रेस करें जिसे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहें अब गैस के उपर मैंने रखा है तड़का पैन तड़का पैन मे लिए उन्हें भी एट कर देंगे अगर आपके पस कड़ी लिफ्स हो तो आप जरूर डालें बहुत ही अच्छा टेस्ट आए गई से नाश्ते में अब राई और तिल को हम एच्छे से पहले तड़क ने देना है राई भी हमारी अच्छे से तड़क चुकी है तो गैस कर द लगाए भी इस नाश्ते को बना सकते हैं एक चोथा ही चमच मैं इसमें एट कर रहे हूं बेकिंग सोडा थोड़ा सा पानी डाल देंगे आफ्टेवले स्पन करें जिससे कि सोडा एक्टिवेट हो जाए और अच्छे से बैटर के साथ में मिक्स कर देंगे और यह बेकिंग आप फैन, तो आप पैन को ओयल से ग्रीस कर देंगे आप इसकी ίαर कर सकते हैं आप पैन को आपने और ओयल से ग्रीस कर दिया है तो अब सभी के उपर एक जमच भरके बैटर डालेंगे डिब्डर आपको उतना इन डाला है जिता आप फैन में आ आजयए ऐसे ही सभी के उपर ब्यक्टर को पहले फिल कर देंगे हाँ गेस को लोही रखना है आपको और आप एक मिनिट के लिए नाचते को आफे आपको एक मिनिट हो चुका है सभी के उपर दो-दो ट्रॉप पोईल डाल देंगे सभी के उपर आपने दो दो ड्रॉप डाल दिया है तेक बड़ सभी को पलटा देंगे और देखी कितना बढ़ियां कलर आया है नाष्टे में और जब एक साइड से नाष्टा आपका अच्छे ते सिख जाए उसके बाद ही आपको इसे पलटा ना है ऐसे सभी नाष्टे को पलटा देंगे पहले हम दो से तीन मिनिट के अंदर ये नाष्टा बनके तैयार हो जाता और बहुत ही हल्दी रेसिपी है ये तो एक बार आप इसे ट्राय जुरूद करें और मुझे कमेंट करके बता हैं कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी सभी को हमन आपको दिखा रहे हैं यह देखें निकाल लेंगे ऐसी सभी नाष्टे को निकाल लेंगे पहले हम और ऐसे ही अपने बाकी बती नाष्टे को भी बनाके तैयार कर लेंगे चावल काटे और गाजर का बहुत ही टेस्टी चिपपटा सा नाश्ता हमारा तैयार है आज हमने इसे टोमेटो स्वास के साथ में सर्व किया है आप इसे साधा भी खा सकते हैं बहुत ही टेस्टी लगता है नाश्ता खाने में और बहुत हेल्दी भी है क्योंकि आज हमने इसे बहुत कामएल में बनाके तैयार किया है, तो एक बार आप मेरी रेसिपी को ट्राय जरूर करें, और मुझे कमेंट करके बताइं कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी, रेसिपी इच्छी लिएब के तो वीडियो को लाइक करें, जदा ज़दा शेयर करें और चैनल को करना बिल्कुल ना भूले साथी ओल बैल आइकन को प्रेस करें जिस्से आने वाली वीडियो की नोटिफिक्यूशन आपको मिलती रहे तम फिर मिलेंगे एक नही रेसिपी किसा थेंक्यू फ्रेंड्स